Hello welcome guys. So first of all उन सारे स्टूडेंट को कॉन्ग्रेचुलेशन जिनको सिलेक्शन ईमेल आया है इंटरव्यू के लिए। फर्स्ट राउंड का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है Infosys की तरफ से। आज सवेरे से ही Infosys ने सभी को ईमेल स्टार्ट कर सेंड करना स्टार्ट कर दिया है। सो, सबसे पहले वीडियोस को कंटिन्यू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने इंटरव्यू कब दिया था, इसका सॉरी आपने फर्स्ट राउंड का असेसमेंट कब दिया था, किस स्लॉट में दिया था Infosys का, आप वही कमेंट करके बताओ। और आपको ये बताओ कि आपको ईमेल आया है कि नहीं है, कब आया है ईमेल, सिलेक्शन का ईमेल आया है या फिर आपको रिग्रेट का ईमेल आया है, तो जो भी है आप वो कमेंट करके बताओ। और दूसरा ये बात ज़रूर लिखना कि आपका असेसमेंट कैसा गया था, कि क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो बता रहे हैं कि उनका असेसमेंट बहुत ज़्यादा बेहतर गया था बट उनको सिलेक्शन ईमेल नहीं आया। तो आज के वीडियोज़ में हम लोग इन सारे बातों पे डिस्कस करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और एक छोटा सा और रिक्वेस्ट है या दोस्तों, आपका सपोर्ट हमें चाहिए, आपके सपोर्ट के कारण ही हम आगे इन सब तरह के वीडियोस कंटिन्यू कर पाएंगे। तो यार आपको सपोर्ट के लिए कुछ नहीं करना, बस इस वीडियो को लाइक कर लेना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। हम लोग टारगेट करते हैं इस वीडियो पे 200 लाइक्स का। सो दोस्तों इस टारगेट को अचीव करने में आप हमारी मदद करें, हमें सपोर्ट करें, ताकि हम आगे इस तरह के वीडियोस कंटिन्यू बनाते रहें और अलग अलग कंपनी से भी रिलेटेड। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको क्या करता हूँ, सिलेक्शन ईमेल दिखा देता हूँ जो स्टूडेंट को आया है। तो आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा ये स्टूडेंट को ईमेल आया है सिलेक्शन का। ईमेल का सब्जेक्ट अगर आप पढ़ोगे क्लियरली मेंशन है कि Infosys off campus recruitment drive, you have been shortlisted for interview round. देख रहे हो Infosys recruitment fresher recruitment की तरफ से आया है। बाकी मेल बॉडी में आप देखोगे तो वही है कि hello, thank you for participating in our off campus recruitment drive and taking out the time to appear in the Infosys online test. We are happy to inform that your profile has been shortlisted for the interview round. The interview will be conducted virtually. It will access to your technical and behavior skill. So आपका इंटरव्यू जो होगा एक राउंड का इंटरव्यू होगा, यही आपका एचआर और टेक्निकल दोनों एक साथ ही हो जाएगा। बाकी सारे कुछ स्टेप्स दिए हुए कि आपके पास लैपटॉप होने चाहिए, अच्छे इंटरनेट कैपेसिटी होनी चाहिए, ये सब सारे तो बेसिक है, इसके लिए आपको वरी नहीं करना। आपको जो होगा अगर आप देखोगे तो इंटरव्यू का आपको ईमेल आएगा थोड़ी बाद में जब इंटरव्यू होने वाला होगा। लास्ट में अगर आप देखो, the interview process will be coming shortly, the communication the confirmation for interview along with other details will be share with you at least 48 hours before the schedule date of interview time. So interview का जब भी आपका शेड्यूल किया जाएगा उससे दो दिन पहले ही आपको अड़तालीस आवर पहले आपको ईमेल आ जाएगा इंटरव्यू से रिलेटेड। तो अब बस आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। सो, मैंने इससे पहले Infosys के इंटरव्यू से रिलेटेड एक्सपीरियंस वगैरह से रिलेटेड मैंने वीडियोस बना रखे हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके वो सारे वीडियोस भी देख सकते हो। अदरवाइज़ अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए या कुछ भी और आप चाहते हो तो आप कमेंट करो, मैं वो भी आपको बताने के लिए तैयार हूँ। ठीक है, हम लोग चलिए दूसरा ईमेल दिखा देते हैं। आपको दूसरा ईमेल दिख रहा होगा रिग्रेट का। सो जो भी स्टूडेंट क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं उन सारे स्टूडेंट को रिग्रेट का ईमेल आया है। एक और मेन बात है कि सपोज़ आपको असेसमेंट लिंक आया था बट आप किसी कारणवश असेसमेंट नहीं दे पाए थे तो भी आपको रिग्रेट का ईमेल आएगा। सो, ऐसे ही स्टूडेंट को ईमेल आ चुका है तो आप अपने मेल बॉक्स में भी चेक कर सकते हो। ठीक है, तो जैसा कि ये देख रहे हो इस ईमेल में क्लियरली मेंशन किया हुआ है, we refers to your application and the subsequent participation In the online test as part of our selection process. We regret to inform you that you have not cleared the same, hence we are unable to take your profile to forward. So यार दोस्तों, अगर आपको भी किसी तरह का email आया या आपको नहीं आया है तो यार आप हमें बताओ, कमेंट करके बताओ और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। बाकी हम कंटिन्यू इस तरह के वीडियोस बनाते ही रहेंगे। तो अभी कुछ क्वेश्चंस हैं जो इस वीडियोज़ में डिस्कस करना है, तो अभी मैं उस क्वेश्चंस पर भी आता हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट की क्वेरीज है, तो यार वीडियो को लास्ट तक देखो ताकि आपके क्वेश्चंस अगर हो उस क्वेश्चंस की लिस्ट में से तो आप वो क्वेश्चंस का जान सको कि क्या थे इन सारे का। तो पहले ये email कंप्लीट कर लेते हैं। देखो उसके बाद लिखा हुआ clearly, should you wish to reply, uh, reapply to Infosys again, you will be eligible to do so after 6 months. So आप 6 मंथ के बाद ही दोबारा अप्लाई कर सकते हो अगर आपको रिग्रेट का email आया है। तो ये मेन पॉइंट है, आप ध्यान रखोगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं क्वेश्चन सेशन में। और क्वेश्चन सेशन में अगर आप देखोगे तो कुछ क्वेश्चन है जो बराबर स्टूडेंट द्वारा पूछे गए। तो आप क्वेश्चंस क्या पूछे गए कि anyone from 2020 batch got email. So हाँ दोस्तों, 2020 बैच वाले स्टूडेंट को भी email आया है। जैसा कि टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, मैं टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां ज्वाइन करके वहां भी डिस्कशन कर सकते हैं। वहां भी आपको ये सारे इन्फॉर्मेशन एक दूसरे से मिलता रहेगा। तो सारे स्टूडेंट जो 2020 बैच के हैं उन्हें भी email आया है, सिलेक्शन email आया है, वो भी सिलेक्ट हुए इंटरव्यू के लिए। तो ये है, अगर आपकी भी कोई कोई क्वेरी है, आप किसी 2021 बैच से हो या 2022 बैच से हो या किसी से भी आप कुछ पूछना चाहते हो, आप कमेंट करके हमें बता सकते हो। ठीक है, हम लोग फिर सारे क्वेश्चंस को पिक करेंगे और आपको सारे क्वेश्चंस के रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। अगला क्वेश्चन देखो, किसी ने पूछा anyone who have given Infosys exam on 22 August 3 PM receive email. Yes, so twenty first, twenty second अगस्त को 3 पी एम जो एग्जाम हुआ था उसका भी email आ चुका है, बहुत सारे स्टूडेंट को email आया है। लास्ट में एक पॉइंट है, मैं उस, उस पर भी डिस्कस करूंगा, वो भी बताऊंगा। सपोज किसी स्टूडेंट को email अभी तक नहीं आया तो इसका क्या मतलब होता है। तो वीडियो को कंटिन्यू करते रहते हैं, आप लोग वीडियोस पे बने रहें। यार दोस्तों, वीडियो को लाइक करना आप मत भूलिएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चंस की तरफ अगर आप देखोगे तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि I didn't get any email, what it means. So simply यही जो मैंने अभी बता रहा था। तो सिंपली दोस्तों, सिंपल सा मतलब है, अगर आपको कोई email अभी तक नहीं आया है, इसका मतलब है कि आपको चांसेस है सिलेक्शन email आने का। चांसेस सिलेक्शन email इसलिए आने का है क्योंकि मैंने आपको अभी भी इस वीडियो में दिखाया है कि ऐसे, Infosys रिजेक्शन email भी भेज रही है। अगर आपको अभी तक कोई email नहीं आया है, इसका मतलब आपको चांसेस है सिलेक्शन email आने का या फिर और भी email आने का। तो जस्ट आपको क्या करना है, इस सिचुएशन में आपको जस्ट वेट करना है। ठीक है, अगला question, Infosys send rejection mail और not. So yes दोस्तों, Infosys रिजेक्शन मेल सेंड करती है। मैं आपको अभी दिखा भी रहा हूँ कि ये रिजेक्शन email है Infosys की तरफ से, तो आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और मैंने इस वीडियोस में पहले ही बता गया, अगर आपका Infosys में नहीं हो पाया इस राउंड में तो आप नेक्स्ट 6 मंथ बाद ही एलिजिबल हो, दोबारा अप्लाई कर सकते हो।
ठीक है, ये पहला ही क्वेश्चन है, वो दोबारा लिखा गया गलती से। और दूसरा क्या है, बहुत सारे क्वेश्चन स्टूडेंट का ये क्वेरी है कि टेन ए एम वाले बैच का स्टूडेंट को ईमेल आया है कि थ्री पी एम वाले बैच को स्टूडेंट ईमेल आया है। तो दोस्तों दोनों को ईमेल आना स्टार्ट हो चुका है, दोनों को ईमेल आया है। टेन ए एम वाले बैच का स्टूडेंट हो या फिर थ्री पी एम वाले बैच का स्टूडेंट हो, सभी को ईमेल आया है। तो अगर आपको कोई भी क्वेरीज है तो यार आप कमेंट करो, हम लोग कोशिश करेंगे आपके उस कमेंट को सॉल्व करने का, आपके उस क्वेरीज का रिस्पॉन्स करके आपको उसका जवाब देने का। तो दोस्तों वीडियो को अंत करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for आपको ये वीडियोस देखने के लिए। अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन है तो यार फिर से कह रहा हूँ आप कमेंट कर सकते हैं। और यार दोस्तों एक हेल्प आपसे, एक आपकी सपोर्ट चाहिए, तो बस वो सपोर्ट में यही चाहिए कि आप इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को आप सब्सक्राइब कर देना, और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के बीच भी आप शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच.